क्लास आज की क्लास में हम रिवीजन करेंगे सर्वनाम चैप्टर का। तो सर्वनाम क्या होता है? जो शब्द संज्ञा के बदले प्रयोग में लाए जाते हैं, वो कहलाते हैं सर्वनाम। और संज्ञा क्या होता है? क्या होता है संज्ञा? किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान आदि के नाम का जो भी बोध कराता है, वो कहलाता है संज्ञा। जैसे आपका नाम, हमारा नाम, किसी और का नाम, किसी भी जगह का नाम, किसी भी शहर का नाम, किसी भी वस्तु का नाम, जैसे ये है मार्कर, किसी भी वस्तु का नाम ये होता है और किसी भी प्राणी का नाम जो हम लेते हैं, वो सारा कुछ क्या होता है? वो सारा कुछ होता है संज्ञा। और जो भी शब्द संज्ञा के बदले में प्रयोग में लाए जाते हैं, वो कहलाते हैं सर्वनाम शब्द। तो सर्वनाम के क्या उदाहरण हो सकते हैं? संज्ञा के बदले, यानी नाम के बदले, जैसे हम आपके नाम के बदले बोल देंगे, तुम, वो, उसका, हमारा, वे, इस टाइप के जो हम शब्द का प्रयोग करते हैं नाम नहीं लेके, तो ये कहलाता है सर्वनाम शब्द। तो सर्वनाम के मुख्यतः छह भेद होते हैं, छह भेद होते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं, जिसके द्वारा हम सर्वनाम को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। अलग-अलग प्रकार से हम समझ सकते हैं कि ये कौन सा सर्वनाम है। तो सर्वनाम के छह भेदों में से सबसे पहला होता है पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होता है? जो किसी व्यक्ति विशेष के बारे में बता रहा है। जैसे अगर पुरुषवाचक सर्वनाम में तीन भेद होते हैं, उनके खुद के तीन भेद होते हैं। क्या क्या होता है? पहला क्या होता है? उत्तम पुरुष, मतलब जो खुद बोल रहा है, अपने विषय में बता रहा है। उसके बाद दूसरा होता है मध्यम पुरुष, मतलब जिस सामने वाले से वो बात कर रहा है, जैसे सामने कोई खड़ा है उससे अगर वो बात कर रहा है तो वो तुम, मैं, तुम। और जब किसी और के बारे में खड़े होकर आपस में वो लोग बात कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, तो वो होता है कोई अन्य, तो वो कहलाता है अन्य पुरुष। तो पुरुषवाचक सर्वनाम के मुख्यतः तीन भेद होते हैं। उसके बाद है सेकंड निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द। तो निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द में क्या होता है? जिस भी हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग कर रहे हैं वो निश्चित रूप से हमें पता है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, तो वो निश्चित होता है, वो कहलाता है निश्चयवाचक सर्वनाम। वहाँ, उसका, इस टाइप से नहीं होता है, उनको पता रहता है कि किसके बारे में बात किया जा रहा है, फिक्स रहता है कि किसके विषय में बात की जा रही है, उसके बारे में बताया जाता है, वो होता है निश्चय। इसी के अपोजिट, विपरीत होता है अनिश्चयवाचक, जिसमें क्या होता है, हमको ये निश्चित ही नहीं रहता है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, उसके, अब वो किसके पता नहीं है, उसके यानी कोई भी हो सकता है वो, तो वो निश्चित नहीं है हमारे लिए। तो जब वो निश्चित ही नहीं है, जब हमको पक्का पता ही नहीं है, तो इसलिए क्या कहलाता है वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम।
इसी क्रम में अगला है प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द। तो जिन शब्दों में प्रश्न पूछा जाता है, क्वेश्चन किया जाता है, किसी प्रकार से कौन, कहाँ, कैसे, इस प्रकार के प्रश्न होते हैं और प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग होता है, वो कहलाता है प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द। तो इसमें कौन, कहाँ, कैसे, इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग होता है, यानी कि प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद है संबंधवाचक सर्वनाम। तो संबंधवाचक सर्वनाम में क्या होता है, जिसमें कि एक शब्द का दूसरे शब्द से संबंध जोड़ा जाता है। जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा। तो जो और वो शब्द है, किसी का नाम नहीं लिया गया है, लेकिन ये बताया जा रहा है जो और जैसा, तो इस शब्दों का प्रयोग जो किया जाता है वो होता है संबंधवाचक सर्वनाम। और अंतिम है निजवाचक सर्वनाम। तो निजवाचक सर्वनाम क्या होता है, खुद के बारे में, स्वयं के बारे में बात की जाती है कि मैं स्वयं पढ़ता हूँ, मैं स्वयं खाता हूँ, इस प्रकार के जो शब्दों का प्रयोग होता है वो होता है निजवाचक सर्वनाम। तो सर्वनाम में इतने प्रकार।